Namaskar, I am Manisha and welcome you all in Manisha's world blog. Today I am going to talk about newlyweds couple, यानी कि नई नई जिनकी शादी हो रही है, हुई है, वो अपने प्यार को आ, कैसे बरकरार रखें, या यूँ कहें कि ये उन सभी कपल्स के लिए हैं जिनके बीच में तकरार भी रहती है, तो ये उपाय करके आ, उनके आ, जो बीच की तकरार है वो भी दूर होगी और उनकी लाइफ में हार्मनी भी आएगी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप मेरे चैनल के लिए न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें चैनल को, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको नए अपडेट्स मिलते रहें। Now I am come to the point. First of all, newlyweds couple जो है अपने रूम में pink कलर का जितना यूज़ कर सकते हैं वो करें, यानी कि उनके uh, जो बेडरूम का कलर है, जो वॉल्स के कलर होते हैं वो पिंक होने चाहिए। They could use the bedsheet in pink colour, light colors like yellow, like golden, these colors make harmony in their life. Put uh, family pictures, यानी कि हस्बैंड वाइफ की जो पिक्चर होती है, newlyweds की जो पिक्चर हैं हस्बैंड वाइफ वाली, उनको वो साउथ वेस्ट कॉर्नर में लगाएं अपने बेडरूम के। It enhance and it makes the relation stronger. तो इससे आपके प्यार में मजबूती भी आती है और आपका प्यार जो है वो हमेशा बरकरार रहता है। नेक्स्ट टिप्स ये है कि आप साउथ वेस्ट कॉर्नर में अपनी फैमिली फ़ोटोग्राफ्स के साथ अगर आप रेड फ्लावर्स की भी फ़ोटो लगा सकते हैं या फिर रेड फ्लावर्स का पॉट भी यूज़ करें, इससे भी आपकी लाइफ में हार्मनी बनी रहेगी और आप सबका प्यार, आप दोनों का प्यार जो है वो बढ़ता रहेगा। इसके अलावा है कि आप पिंक कैंडल यूज़ करें, वीकली आप यूज़ कर सकते हैं, अगर डेली पॉसिबल नहीं है तो, तो you can use pink scented candle to make your harmony in your life और make your love more affected and more stronger. और इसके अलावा है कि आप अपने बेडरूम में राधा कृष्ण की भी मूर्ति लगा सकते हैं। राधा कृष्ण की मूर्ति के अलावा आप बेडरूम में इस और कोई कलर नहीं लगाया जाता है, ऐसे का माना जाता है। राधा कृष्ण प्रेम के प्रतीक होते हैं, तो इसलिए न्यूली वेड कपल को लोग गिफ्ट में भी राधा कृष्ण की ही मूर्ति को गिफ्ट करते हैं। तो आप अपने बेडरूम में अगर किसी की मूर्ति लगाना चाहते हैं तो आप राधा कृष्ण की मूर्ति लगाएं, ये प्रेम के प्रतीक हैं, तो आपकी लाइफ में भी हार्मनी जो है वो बनी रहेगी। इसके अलावा है कि आप अपने बेडरूम में टीवी अगर है, टीवी मोस्टली हर किसी के बेडरूम में होता है, अगर आपके बेडरूम में है तो आप उसे कवर कर दें, यानी कि सोने सोने के पहले आप उसे कवर कर दें।
और अगर आपके रूम में, बेडरूम में मिरर भी है तो make sure that your body parts are not visible in the mirror, यानी कि मिरर ऐसी दिशा में होना चाहिए जहां आपके बॉडी पार्ट्स उसमें नहीं शो करें। और अगर ऐसा हो रहा है, दिख रहा है, आपका बॉडी पार्ट्स उसमें विजिबल है, तो you can cover mirror also. सोने से पहले आप अपने टीवी को कवर कर दें, अपने मिरर को भी, जो बेडरूम में आपका मिरर है आप उसे भी कवर कर सकते हैं। इससे आपके प्यार में बढ़ोतरी होती है और आपका प्यार जो है वो बना रहता है। एक दूसरे का जो कहते हैं ट्रस्ट, वो भी एक दूसरे पर बना रहता है। इसके अलावा है कि आप बेडरूम में बेड के दोनों साइड्स में जो हैं आप दो टेबल लगा करके रख सकते हैं। टेबल लगाने से दोनों का जो स्पेस है, यानी कि बेड बेड के दोनों साइड में अगर सेंटर टेबल है छोटे-छोटे तो आप उसको लगा सकते हैं। इससे आप दोनों का जो स्पेस है वो बरकरार रहेगा और दोनों के रिलेशन भी वैसे ही बैलेंस्ड रहेंगे। तो ये थे कुछ टिप्स newlyweds couple के लिए। Apply this tips to make your life better. आज के लिए इतना ही, और अगर आपको आज का वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब, और जाते जाते बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको नए अपडेट्स मिलते रहें। तब तक के लिए नमस्कार।